हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बहुत ही सरल भाषा में जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। कैपिटल मार्केट दो प्रकार का होता है, first primary market, second secondary market. Primary market में कोई कंपनी पहली बार प्रतिभूति को जारी करती है, जिसे निवेशक प्रत्यक्ष रूप से कंपनी से ही खरीदता है, जबकि सेकेंडरी मार्केट में प्राइमरी मार्केट में जारी किए गए प्रतिभूतियों की ही खरीद बिक्री होती है। इसमें एक निवेशक दूसरे निवेशक से प्रतिभूति को खरीदते हैं। इसी सेकेंडरी मार्केट को ही स्टॉक मार्केट या स्टॉक एक्सचेंज या शेयर बाजार कहा जाता है। इस प्रकार शेयर बाजार या स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक मार्केट वह बाजार है जहां व्यवसायी या निवेशक विभिन्न कंपनियों के प्रतिभूतियों जैसे share, bond, debenture, mutual fund आदि को खरीदते और बेचते हैं। भारत में मुख्य रूप से दो स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक मार्केट या शेयर बाजार है, जिसमें से फर्स्ट है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और सेकंड नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आज का मेरा टॉपिक यही बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एक ऐसा स्थान या प्लेटफॉर्म या बाजार है जहां एक निवेशक दूसरे निवेशक को कंपनियों के प्रतिभूतियों को खरीदते और बेचते हैं। इस प्रकार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज वह बाजार है जहां पर प्रतिभूतियों की खरीद बिक्री की जाती है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को शॉर्ट में BSE लिमिटेड कहा जाता है। BSE की स्थापना 1875 में प्रेमचंद्र रायचंद्र ने महाराष्ट्र के मुंबई में किया था। शुरुआत में इसका नाम नेटिव स्टॉक ब्रोकर एसोसिएशन था, जिसे बाद में बदलकर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कर दिया गया। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भारत का पहला स्टॉक एक्सचेंज है। यह भारत का ही नहीं बल्कि एशिया का भी पहला स्टॉक एक्सचेंज है और यह दुनिया का दसवां स्टॉक एक्सचेंज है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सूचकांक या इंडेक्स को सेंसेक्स कहा जाता है, जिसे हिंदी में संवेदी सूचकांक कहा जाता है। सेंसेक्स का full form stock exchange sensitive index होता है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सेंसेक्स या संवेदी सूचकांक में 30 बड़ी कंपनियों को शामिल किया गया है, जो 30 प्रमुख शेयरों का प्रतिनिधित्व करता है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष एस एस मुद्रा हैं।
भारतीय पूंजी बाजारों में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की अहम भूमिका रही है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय बाजार में भारत का योग्य स्थान दिलाने में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने अहम भूमिका निभाई है। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को जाना और समझने का प्रयास किया। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।